अखा जो हन्जू वहांदा हुया तिया अपना दुखड़ा सुनोंदा इफ फैक्टरी मालक है जिस दी आखांदे सामने उस दी सारी जिन्दगी दी मेनत उस दी फैक्टरी सड़ के स्वाह हो गया फैक्टरी मालक दा कहना है कि फार ब्रिगेड देरी दिन आल पांची जिदो तके थे फार ब्रिगेड पांची सब कुछ सड़ के स्वाह हो चुकिया सी उस दा सब कुछ उचड़ गया है सब कुछ खतम हो गया है दिसे जारेगे कि टेक्स्टाइल फैक्टरी है जिस दे विच परिक्या चारे के फार्बरगेड काफी दीरी दिन आल पहुंची जदो तक फार्बरगेड थे पहुंची सब कुछ सड़के स्वा हो चुक्या सी। उनने तुरंत फार्बरगेड नो सूचित कीता, मालक नो मौके ते बुलाया ते पुलिस मी मौके ते पहुंच गई। जिस विच चकचा माल अते मशीना पयां हुएं संता अजानक इस्ते विच आग लाग गई। हाला कि अगल गंदे कारण मी साफ नहीं हुए ने। पर इते फैक्टरी मालक दा रो रो के बुरा हाल है क्योंकि उस दा कहना है कि उस दा सब कुछ ही उजड़के आए। जिस विच्टरी है जिए। तो कैसे क्या हुआ अस हुए। मैं खुद नहीं पता जिए। फॉन आया। फैक्टरी में लेबर का आग लगी है। बहुजी फायर बिर्गेट बुला लो सब कुछ खतब हो जा। क्या बनता था क्या का काम चांटायों मुर्द फायार बिर्गेट का क्या आख ज़िकले किसमोइए और फायर बिर्गेट में भातर फॉन पुलीश ... किर यहां सब से पहले पुलिस वाले आएगी पुलिस वालों ने यहां फायर ब्रिजेट को फोन किते बुलाया है कितरा उत्सान वो पुछी आपके सामने लिए कि साथ जी खत्मी होगी लिए कि अधिक मशीन को शोच रहे हैं वहीं मशीन को बचाने को शिच कर रहे है वापिछे लगे पढ़े लिए जब अभी मशीन बचाए तो बिल्डिंग और माल तो जीरो है तो किस प्रकार से क्या गटना हुए यहग लगने की पाँज़ घटना हुआ था जिए पाँज़ कर देखर नूह था यह फाने किल दुना गजै तो देखिए बागों नहीं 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 तो की से लगा पता लगा तो पूरी फैक्टरी जल गया तो जो लेवर थी वो इसके अंदर ही थी लेवर बार रहता है तो फाइर पिगेट आगी मोगे पे पूरी दर फाइर फाइर पिगेट आप अगी ले नहीं पहावन दा जी है तो काभू नहीं आता नहीं